नमस्ते दोस्तों, इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये वीडियो अंत तक देखने की ज़रूरत है। जय हिंद, नमस्ते, जय हिंदू राष्ट्र, जय श्री राम। मत देखो कोई केरला स्टोरी या कोई कश्मीर फाइल्स या कोई ऐसी फिल्म जो सिर्फ आप देखोगे और ना देखने से ना सुनने से कुछ नहीं होगा। कब से सुनते आ रहे हो आप लोग, हम सभी लोग, बाबर से लेके औरंगजेब तक कितने मुस्लिम आक्रमणकारी यहाँ पे आए, जो आक्रमणकारियों ने हिंदू की माँ बहन बेटियों पर अन्वित अत्याचार किए, कितनों की क्रूरता से हत्या की, जुल्म किए, जबरदस्ती से धर्म परिवर्तन किया, मुसलमान बनाया। फिर कुछ पोर्तुगीज आए, डच आए, फ्रेंच आए, फिर अंग्रेज आए, उन्होंने बची कुची कसर निकाल दी। ये सब क्यों हुआ? इसलिए कि हम भारतीय हिंदू एक साथ खड़े नहीं थे, एक साथ संगठित नहीं थे, अपने धर्म से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए नहीं थे। और कितनी सच्चाइयां सुनना चाहते हैं आप लोग, कितने लव जिहाद की सच्ची घटनाएं देखना चाहते हैं आप लोग। कुछ फायदा नहीं होगा ऐसी बातों से। फायदा तभी होगा जब आप अपने बच्चों को धर्म का शिक्षण देना शुरू करेंगे। अपना धर्म क्या है, क्या सिखाता है, किसके साथ रहना है, किसके साथ जाना है, किसके किससे दूर रहना है, किसको पास रखना है। कहने का मतलब अपने बच्चों को धर्म की शिक्षा देनी है। कहते हैं कि धर्मो रक्षिति रक्षताः, धर्मो रक्षिति रक्षिताः, धर्म की रक्षा करने वालों की धर्म खुद रक्षा करता है। तो क्या अपने धर्म की रक्षा करने के बारे में कभी सोचा? क्या किया है आपने अब तक अपने धर्म की रक्षा करने के बारे में? अपने हिंदू सनातन धर्म को आगे बढ़ाने में क्या क्या किया है, बोलिए। कभी बैठकर, हाँ हाँ, कभी बैठकर अपने बच्चों के साथ धर्म का कोई पाठ पढ़ाया है? नहीं ना। बस पढ़ाई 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 करो, खूब आगे बढ़ो, खूब पैसा कमो, कमाओ और ऐश करो, चाहे ते देश में रहो या ना रहो। यही सिखाया होगा ना, यही करते आ रहे हो ना आप सभी लोग, हम सभी लोग। तो धर्म की रक्षा किसका बाप करेगा? तो अब कान खोलकर मेरी बातों को समझ लो, जान लो। आपके पास, आपके गली में, मोहल्ले में, नगर में, आपके गांव में कहीं भी अगर हिंदू संगठन जैसे कि आरएसएस है, संघ है, बजरंग दल है, विश्व हिंदू परिषद है, संगठन है, सनातन संस्था है, या कोई भी ऐसी संगठना जो हिंदू sanatandharma का प्रचार प्रसार करती है, साथ साथ राष्ट्र प्रेम, भाईचारा, धर्म की रक्षा सिखाती है, धर्म की शिक्षा दे रही है, जो भी संगठना, उनमें शामिल हो जाओ। हफ्ते में कम से कम एक बार, शनिवार रविवार में से रविवार को भी आप जा सकते हो, शनिवार को भी जा सकते हो, जब छुट्टी हो तब जा सकते हो, या महीने में एक ही बार, चलो मान लेते हैं महीने में ही सही, कम से कम एक दफा अपने बच्चों को वहां लेकर जाइए। बच्चों को अपने धर्म की शिक्षा अपने आप मिल जाएगी वहां पे जाने के बाद। या, या कम से कम पास के मंदिर में ही अपने बच्चों को एक हफ्ते में लेके जाइए, कम से कम एक बार अपने बच्चों को मंदिर में तो ले जाइए एक बार हफ्ते में। हमको अपने पीढ़ी पर, बच्चों पर अपने धर्म की, धर्म के बारे में जागरूक कराना है। हमारे किसी दूसरे धर्म के प्रति कोई विरोध नहीं है हमारा, बल्कि आ-, अपने धर्म के लोगों में जन जागरण लाने की कोशिश करनी है। अरे कब तक ऐसे ही सुनते रहोगे, देखते रहोगे कि कुछ साल पहले कश्मीर में हुआ, फिर किसी राज्य में हुआ, अब केरल में हो रहा है, कल यहाँ हुआ, कल वहाँ हुआ। हमारे यहाँ तो सब कुछ ठीक है, सब सेफ है, सब कुछ अच्छा चल रहा है। किस चीज का इंतजार कर रहे हो आप सभी लोग? किसकी राह देख रहे हो आप लोग? किस चीज का इंतजार कर रहे हो आप सभी हिंदू सनातनी लोग? मत करो अपने राज्य का इंतजार, अपने जिले का, अपने शहर का, अपने गली का या अपने घर का, कि ये लव जिहाद है भाई, कहीं भी कभी भी किसी के साथ हो सकता है। ये बहुत बड़ी साजिश है और बहुत ही खतरनाक साजिश है। तो अपने बहन बेटियों पर नजर रखो, उनको धार्मिक शिक्षा दो। अब तो जागो हिंदुओं, अब तो जागो। कब जागोगे आप? धन्यवाद। यही कहना था कि अपने बच्चों को धर्म के बारे में सिखाओ, अपना धर्म सिखाओ। वंदे मातरम। जय हिंद, जय हिंदू सनातन धर्म की जय भारत। अगर मेरी ये बात अच्छी लगी हो, हजम हो रही हो, आपके पल्ले पड़ रही हो, तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फॉलो कीजिए और आखिर में इसको वायरल कीजिए। अब लग जाने दीजिए। अब धर्म के प्रति जन जागरण, जग, जन जागृति की आग, हाँ हाँ, लग जाने दीजिए। बिल्कुल। धन्यवाद। जय हिंदू राष्ट्र, जय हिंदुस्तान, जय सनातन धर्म की जय हिंद। Thank you, thank you.